दोस्तों डिस्कशन स्टार्ट करेंगे, बट बिफोर that कल का जो प्रीलिम्स एग्जाम था 2024 का, उसके बारे में कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपसे बात करना चाहता हूं बिल्कुल ऑनेस्टली। देखो कल दोनों पेपर थे, जीएस पेपर 1 भी, जीएस पेपर 2 भी, राइट। कहीं ना कहीं दोनों पेपर मॉडरेट लेवल के हमें देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत ही आसान थे, नहीं, कुछ एक क्वेश्चंस देखने में भले ही आसान लग रहे थे बट टाइम कंज्यूमिंग थे। सिमिलरली पेपर 2 भी आपका जो सी सेट का था वहां पर भी सेम चीज़ देखने को मिली। पर हाँ, इतना ज़रूर है कि एज कंपेयर टू 2023, 2023 के मुकाबले 2024 का पेपर थोड़ा कंपैरेटिवली आसान था। ठीक है सर, ये बात बिल्कुल मतलब I think ज़्यादातर लोग मेरी बात से अग्री करेंगे। अब यहाँ पर एक दो चीज़, दो, दो चार चीज़ें और हमें सीखने को मिली है। इसके अलावा ये भी है कि देखो हमारा जो स्टैटिक पार्ट है वो स्ट्रांग होना चाहिए, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। पर स्टैटिक के पार्ट के साथ अगर आपने करंट का अच्छा लिंकेज बना लिया ना, तो आप ना ओवरऑल पेपर में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करोगे। जिन बच्चों ने स्टैटिक ज़्यादा अच्छा था पर करंट अच्छा नहीं था, उन्होंने काफ़ी क्वेश्चन करंट के गलत कर दिए। अगर वाइस वर्सा था तो वो स्टैटिक वाले पोर्शन में थोड़ा पिछड़ गए हैं। इस बार एक प्रॉपर बैलेंस देखने को मिला, तो दोनों का जो अच्छा एक ब्रिज होता है ना, वो अगर हमारे पास एक अच्छा ब्रिज होगा तो that is really important in scoring good marks in prelims. And देखते हैं मेंस में इस बार कैसा आता है। पर एक जो चीज़ मैंने नोटिस करी कि जो लोग रेगुलर थे अपने न्यूज़पेपर्स के साथ या जो भी इनिशिएटिव तो और सिंसियर थे इस चीज़ को कवर करने के अंदर, उन लोगों का एग्जाम अच्छा हुआ है। कल से देखो बहुत सारे बच्चों का मैसेज भी आया कि काफ़ी सारे क्वेश्चन हमारे प्रीलिम बूस्टर से देखने को मिले। लगभग 18 क्वेश्चन ऐसे थे जो डायरेक्टली थे और बाकी बहुत सारे क्वेश्चन हमें इनडायरेक्टली हमें प्रीलिम से, प्रीलिम बूस्टर news डिस्कशन से देखने को मिल रहे हैं। पर ये वही बच्चे इन चीज़ों को सही कर पाए जो लोग अपनी तैयारी के अंदर रेगुलर और सिंसियर थे। मैंने बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे दिखाए हुए हैं, जैसे डीलिमिटेशन कमीशन वाला हो गया, आपका ऑपरेशन सद्भावना हो गया, ये डेट्स भी मेंशन है कि किस किस तारीख को कौन सी चीज़ हमने डिस्कस करी है। तो lot of questions were there जो हमने यहाँ पे डिस्कस करी है, सारा आप यहाँ पे डाउनलोड करके देख भी सकते हो। पर पॉइंट वो नहीं है कि कितने क्वेश्चन आए कितने क्वेश्चन नहीं आए। पॉइंट ये है कि जो बच्चे अब आगे की तैयारी कर रहे हैं उनको क्या करना है। उनको यही करना है कि एक तो एक सिंगल सोर्स अपना रखिए, बहुत ज़्यादा सोर्सेज के पीछे मत भागिए। काफ़ी बच्चों को लगता है यार मेरा Current Affairs तो एक बहुत बड़ी चीज़ है, ये भी पढ़ लूँ क्या, वो भी पढ़ लूँ क्या, यहाँ से भी कवर कर लूँ, वहाँ से भी कवर कर लूँ। ऐसा मत कीजिए। आप बहुत ज़्यादा Current Affairs के पीछे भागेंगे ना तो Current Affairs तो कभी ख़त्म ही नहीं होता, राइट। तो हमें बस इतना इंश्योर करना होता है Current Affairs के अंदर कि are we doing the enough things, are we doing कि जो चीज़ें यूपीएससी पूछ सकता है कि हमने वो चीज़ें करके गए हैं। एंड I think इस चीज़ के अंदर प्रीलिम बूस्टर news डिस्कशन से जो 18 क्वेश्चंस आए हैं डायरेक्टली और बहुत सारे इनडायरेक्टली क्वेश्चन आए हैं, ये चीज़ें शो करता है कि आप लोगों को जो ट्रस्ट था वो मेंटेन रहा है इस चीज़ के ऊपर, राइट। बाकी देखो मैं आप लोगों से भी सजेशंस चाहूँगा, आप लोग भी, आप लोगों ने भी पेपर दिया है, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने पेपर दिया नहीं, बट वैसे they have been following prelim booster for long. एक तो आप बताइए कि आपको कितना हेल्पफुल लगा प्रीलिम बूस्टर जो अगर डिस्कशंस था, were it helpful for the exam, या फिर अगर नहीं था तो वो भी आप मुझे बताइए। डेफिनेटली जो भी आपका, आपका जो भी राइट, आपका जो भी आपको सही लगता है वो चीज़ें मुझे आप डेफिनेटली कमेंट्स में आप बताइएगा। Plus at the same time मैं आपकी तरफ से भी कंस्ट्रक्टिव फीडबैक ज़रूर चाहूँगा, ताकि आप लोग भी ये प्रीलिम बूस्टर देखो आप लोगों का ही एक इनिशिएटिव है, तो हम और आपकी मदद कैसे कर सकते हैं ताकि इंश्योर किया जा पाए कि जो लोग अगले साल तैयारी कर रहे हैं ना वो बेहतर हो पाए। तो ये दोनों चीज़ों के रिगार्डिंग देखो मैं कमेंट्स आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप मुझे बताओगे पहला चीज़ कि क्या हेल्पफुल था या नहीं, एंड दूसरी चीज़ हम इस चीज़ को और बेहतर कैसे बना सकते हैं। जो भी आपका फीडबैक होगा आप डेफिनेटली कमेंट्स में लिखिएगा, मैं पर्सनली एक एक कमेंट को गो थ्रू करूंगा ताकि वो चीज़ें हम आगे भी देख पाएँ। ठीक है, बाकी देखो बहुत बच्चों ने मुझे टेलीग्राम के ऊपर मैसेज किया है, चाहे वो with regards to C SAT था या फिर प्रीलिम बूस्टर था या इकॉनमी था, whatever, but I am happy to see कि आप लोगों ने जो ट्रस्ट प्रीलिम बूस्टर के ऊपर प्लेस किया था उस ट्रस्ट के ऊपर हम खरे उतर पाए हैं। अब आखिरी जो चीज़ मुझे आपसे डिस्कस करनी है ना वो ये है कि सर हमारे अलग-अलग मार्क्स बन रहे हैं, कुछ बोल रहे होंगे कि सर मेरे मार्क्स 100 से ऊपर बन रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं कि सर मेरे मार्क्स 80 के आसपास बन रहे हैं, एंड कुछ कहीं ना कहीं बीच में हैं, मतलब you know 85 के आसपास, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कैंडिडेट्स हमारे पास देखने को मिल जाते हैं। देखो इररेस्पेक्टिव ऑफ the fact कि आप कौन सी कैटेगरी में हैं, कम हैं, ज़्यादा हैं या आपकी कट ऑफ के आसपास ही हैं, तो इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट एक से दो दिन तो डेफिनेटली देखो हल्की सी आपको ब्रेक लेनी चाहिए, कोई डाउट की बात है ही नहीं इसके अंदर। आप लोगों ने पिछले कुछ महीने बहुत मेहनत करी है तो एक दो दिन की ब्रेक तो बिल्कुल बनती है, नो डाउट अबाउट इट। अब एक दो दिन की ब्रेक लो, अपने आप को थोड़ा रिफ्रेश करो, रिजुविनेट करो। फिर जिन लोगों का तो देखो क्लियर हो रहा है, मतलब जिनको लग रहा है कि यार अच्छे खासे नंबर बन रहे हैं, उनको एक दो दिन की ब्रेक के बाद फिर वापस से मेंस की तैयारी में जुट जाना चाहिए। थोड़ी ब्रेक अगर एक दिन ज़्यादा लेनी है कोई दिक्कत नहीं है, बट अच्छे से फिर ना मेंस की तैयारी स्टार्ट कर देना, क्योंकि यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें करनी है। उसके साथ ही साथ जो लोगों का लगता है यार कि बिल्कुल भी नंबर कम आ रहे हैं या you know 40 नंबर ऐसे नंबर आ रहे हैं तो कट ऑफ क्लियर करने का कोई सवाल ही नहीं हो रहा, उनसे भी मेरा यही सजेशन है कि भाई अभी आप ना मेंस की तैयारी थोड़ी ज़्यादा रखो। रीज़न बीइंग कि ऐसा नहीं है कि आपको एक साल प्रीलिम्स ही पढ़ते रहोगे अब, नहीं, कब अगले साल आप प्रीलिम्स निकालोगे तो मेंस की तैयारी अगर आपकी ऑलरेडी अच्छी होगी ना तो फिर वो 3 महीने आप थोड़े से आसानी से, अ, आपके निकल जाएंगे, राइट। तो प-, अभी ये जो टाइम होता है ना सबसे बढ़िया, ये मेंस का ही होता है। ऐसा थोड़ी है कि एक साल अब बस प्रीलिम प्रीलिम प्रीलिम्स ही पढ़ते गए, नहीं, अब थोड़ा मेंस का जो भी है आपका एथिक्स हो गया, आपका एसे हो गया, उन चीज़ों को आप थोड़ा स्ट्रॉन्ग कीजिए, ये थोड़ा ध्यान रखना। और जो थोड़ा बॉर्डर पे है, देखो आपको बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है, मुझे पता है आप एक आंसर की देखोगे उसमें 2 नंबर ऊपर, दूसरी में 2 नंबर नीचे, ये सब चीज़ें आएंगे। I understand your point, I completely get those things, पर आपको कोशिश करनी चाहिए कि उन चीज़ों को थोड़ा सा साइड रख के अगले आने वाले जो 15-20 दिन हैं जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता उस पर आप मेंस के ऊपर अच्छे से काम कर लीजिए। अदरवाइज पता क्या होगा, मान लो 20 दिन के बाद आपका क्लियर हो गया, फिर आपको लगेगा यार मैंने तो 20 दिन वेस्ट कर दिए यार, इनमें अच्छे से मेहनत कर ली होती ना तो ये हो गया होता। Do you understand this point? तो ये कुछ बातें थी जो मुझे आपके साथ डिस्कस करनी थी, but I will be waiting for your comments. जो भी आप मुझे बताना चाहते हो, जो भी आपकी रियल फीलिंग्स है, आप मुझे डेफिनेटली बताइए। I will be more than happy to read about those things. ठीक है, एक आखिरी चीज़ और, जिन लोगों का देखो, अ, प्रीलिम्स उनको लगता है क्लियर हो रहा है, तो वो हमारे साथ सृजन मेंस गाइडेंस प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हैं। पिछले साल भी 2023 के अंदर 57 से ज़्यादा सिलेक्शंस हमारे सृजन मेंस गाइडेंस प्रोग्राम्स के थ्रू हुई थी, जो आपका फाइनल लिस्ट के अंदर। तो इसकी जो सारी जो आपकी, अ, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगी। Plus at the same time जो फॉर्म लिंक है ना, वो भी मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया है, तो प्लीज़ वहाँ पे जाइए, डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, डिस्क्रिप्शन के जाके ये फॉर्म लिंक को आप फिल कर सकते हो एंड हमारी टीम आपको बिल्कुल एक सपोर्टिंग रोल के अंदर आपको मदद करेगी ताकि आपका मेंस भी हम आपके साथ मिलकर आपका क्लियर करवा पाएँ। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। पहला जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे that is launch of 2800 crore digital agri mission. देखो सरकार के द्वारा 2800 करोड़ का डिजिटल एग्री मिशन लॉन्च किया गया है। अब ये एक्चुअल में उनका एजेंडा है 100 डेज का। देखो एक्चुअल में अभी सरकार रिसेंटली बनी है, तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने पहले भी कहा था कि 100 दिनों के अंदर वो बड़े-बड़े फैसले लेंगे। इनमें से एक फैसला यहाँ पे डिजिटल एग्री मिशन के लॉन्च के संबंधित है। अब आप जानते होंगे, देखो अगर हम बात करें ना, हमारे यूपीएससी मेन सिलेबस का भी एक पार्ट है कि एग्रीकल्चर के अंदर हम ई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कैसे करते हैं, तो ये उसी का ही एक आपको एग्जाम्पल देखने को मिल जाएगा, जहां पर हम बात कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई की, ब्लॉकचेन की, रिमोट सेंसिंग, रोबोट्स, ड्रोन्स, ये सारी चीज़ें हम एग्रीकल्चर में कैसे इसको इनकरेज कर सकते हैं ऐसी टेक्नोलॉजीज को एंड उनके यूज़ को और बढ़ा सकते हैं। तो एक तरह से नेशन वाइड फार्मर रजिस्ट्री यहाँ पे बनाई जा रही है इस मिशन के माध्यम से, विलेज मैप्स देखे जा रहे हैं एंड क्रॉप्स ऑन रजिस्ट्री के कितना क्रॉप्स को सो वगैरह किया गया, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। बाकी देखो ये जो दो साल के अंदर यानी कि 2025-26 तक ये रोल आउट, अ, कर दिया जाएगा। इसके अंदर जो फार्म रजिस्टर बनी रजिस्ट्री बनेगी उसके माध्यम से हर फार्मर के पास ना एक यूनिक आईडी होगी। यूपी एंड महाराष्ट्र के अंदर तो ऑलरेडी ये काम स्टार्ट हो भी चुका है। अब इस यूनिक फार्मर आईडी के माध्यम से जो भी आपकी अलग-अलग स्कीम, चाहे पीएम किसान स्कीम हो गया, फसल बीमा योजना हो गया, उनके जो भी बेनिफिट्स वगैरह है ना, वो डायरेक्टली फार्मर्स को इसके माध्यम से मिल पाएंगे। Plus at the same time कुछ फार्म लोन्स लेने हो, इंश्योरेंस वगैरह करानी हो, इस तरह की जो भी फाइनेंशियल सर्विसेज है ना, वो भी इसी फार्म रजिस्ट्री के माध्यम से, जो कि एक यूनिक आईडी होगा, उसके माध्यम से मिलती रहेंगी। साथ ही साथ क्रॉप्स ऑन रजिस्ट्री जो होगा उससे पता लगता रहेगा कि किसान ने अपनी ज़मीन के ऊपर क्या-क्या क्रॉप्स ग्रो करी हैं, तो उससे क्रॉप प्रोडक्शन कितनी होगी उसका एक अच्छे से हमें एस्टिमेशन, एक आइडिया मिलता रहेगा। साथ ही एक चीज़ जो आपको जाननी है यहाँ पे, that is IDEA, India digital ecosystem of agriculture.
यहाँ पर ना डिपार्टमेंट ने फाइनलाइज किया है क्या, एग्री स्टैक। एग्री स्टैक के बेसिस के ऊपर आपके जो भी इनोवेटिव एग्री बेस्ड सॉल्यूशंस होंगे उसके लिए एक फाउंडेशन बन जाएगी। दरअसल में ना ये फाउंडेशन के माध्यम से आपके जितने भी अलग-अलग स्टेक होल्डर्स हैं एग्रीकल्चर के इन्वॉल्व, उनको साथ में लाने का काम करेगा ताकि अच्छे आउटकम्स आ पाएँ, किसानों की मदद हो पाए, राइट। तो डेटा को साथ में लाना और डेटा के माध्यम से अलग-अलग सर्विसेज को क्रिएट करना, यही एग्री स्टैक का, का आपका पर्पस है। इसके अलावा UFSI, unified farmer service interface, इसके माध्यम से किसान को जो भी सर्विसेज चाहिए, चाहे वो वेदर के रिगार्डिंग हो, मार्केट प्राइसेस के रिगार्डिंग हो, एग्रीकल्चर एडवाइजरी हो, वो सारी यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। बाकी हमारा जो NEGPA है, यानी कि national e governance plan in agriculture, उसके माध्यम से हमारी जो स्टेट्स हैं उनको नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करने के लिए यहाँ पे फंड्स प्रोवाइड करी जानी है आपकी यूटीज और स्टेट्स को, चाहे वो कोई भी टेक्नोलॉजी हो, एआई हो गया आपका, ब्लॉकचेन, आईओटी, रोबोटिक्स, ये सारी चीज़ें। इसके साथ ही साथ आपकी जो महालनोबिस नेशनल क्रॉप फोरकास्ट सेंटर है, इसको रिवैम्प किया जा रहा है ताकि हम कितना बारिश होनी है, ये सारी चीज़ें वेदर के रिगार्डिंग जो इन्फॉर्मेशन है, इसको हम और भी बेटर कर पाएँ। लास्टली आपका सॉइल हेल्थ, फर्टिलिटी और प्रोफाइल को मैप किया जा रहा है। तो इस तरह के पायलट प्रोजेक्ट्स अलग-अलग स्टेट्स के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में चल रहे हैं एंड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इनके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आएंगे एंड अकॉर्डिंगली एग्रीकल्चर मिशन, जो हमारा डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन है, ये हमारे किसानों की बहुत ज़्यादा मदद कर पाएगा। दोस्तों अगला हमारा टॉपिक है प्रेरणा स्थल के रिगार्डिंग। हमारे वाइस प्रेसिडेंट जी के द्वारा प्रेरणा स्थल को इनॉग्रेट किया गया। ये प्रेरणा स्थल है क्या? दरअसल में पार्लियामेंट हाउस कॉम्प्लेक्स के अंदर ना एक जगह है, एक एरिया है जिसको हम प्रेरणा स्थल के नाम से अब जान रहे हैं। यहाँ पर आपको ना महात्मा गांधी जी, छत्रपति शिवाजी महाराज जी, भीमराव अंबेडकर जी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, इनके जो स्टैचूज हैं इनको यहाँ पे रीलोकेट किया गया है। पहले देखो इनकी लोकेशंस अलग थी, अलग-अलग पोजीशंस थी, अब यहाँ पर इनको रीलोकेट करके जहाँ पे रखा गया है दैट इज प्रेरणा स्थल। अब अगर हम बात करें ना कहाँ रखा गया, कहाँ मतलब ये जगह है ईयर मार्क करी गई है प्रेरणा स्थल, that is in parliamentary house complex. ये जो पार्लियामेंट हाउस कॉम्प्लेक्स होता है ये स्पीकर ऑफ द लोकसभा के ज्यूरिसडिक्शन के अंदर होता है। तो यहाँ पर जब स्टैचूज को रीलोकेट किया गया ना तो स्पीकर साहब की परमिशन यहाँ पे ली गई। इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें, देखो डेफिनेटली यहाँ पर हमारे जो अलग-अलग फ्रीडम फाइटर्स हैं, ग्रेट फ्रीडम, फ्रीडम फाइटर्स हैं, उनके बारे में अच्छे से जानकारी मिल पाएगी हमारे जो विजिटर्स होते हैं, एंड वो कहीं ना कहीं समझ पाएंगे किस तरह से हमारे देश की आज़ादी के लिए हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे उन्होंने किस तरह से अपना योगदान दिया। Plus at the same time उनको वो ट्रिब्यूट पे कर पाएंगे। साथ ही साथ दरअसल में हमारे जो पार्लियामेंट्री एरियाज हैं उनका रीडेवलप करने के प्लान के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आती थी। जो नई पार्लियामेंट्री बिल्डिंग बनी है उसके बाद से बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे हमने रीलोकेट और रीडेवलप यहाँ पे किया है। And plus at the same time जब भी हमारे जो विजिटर्स हैं यहाँ पे इनको विजिट करेंगे तो इनको भी सारी चीज़ें देखेंगे एंड उनके लिए भी अच्छी बात ही है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक है कश्मीर का खीर भवानी टेम्पल फेस्टिवल।
देखो एक्चुअल में ना अगर आप जाओगे जम्मू कश्मीर के अंदर, जम्मू कश्मीर के आपका एक डिस्ट्रिक्ट है गांदरबल डिस्ट्रिक्ट, वहां पर आपको एक छोटा गांव आप कह सकते हो तुलमुल या तुलमुला के नाम से। इस गांव के अंदर आपको एक टेम्पल देखने को मिलेगा जिसका नाम है क्या, खीर भवानी टेम्पल। आप इसको खीर भवानी टेम्पल भी कह सकते हो या फिर आप इसको रगन्या देवी टेम्पल के नाम से भी जानते हो। अब आप बोलोगे सर खीर वर्ड यहाँ पे क्या कर रहा है? देखो आप लोग भी खीर खाते होंगे, खीर कैसे बनती है सर? खीर बनती है आपके दूध और चावल से, राइट। तो दरअसल में ना यहाँ पर खीर को चढ़ाया जाता है, जो आपकी मिठाई कह लो, जो भी आप खीर कहना चाहते हो, वो चढ़ाया जाता है यहाँ पे गॉडेस को। क्यों? ताकि ना उनको शांत किया जा पाए, उनको बना पाओ। कई बार आप बोलते हो ना कि यार माता जी नाराज हैं हमारे साथ, तो उनको मनाने के लिए यहाँ पे खीर को ऑफर किया जाता है। Do you understand this point? तो यहाँ पर बहुत सारे कश्मीरी पंडित्स हैं, वो यहाँ पे आए पिछले दिनों के अंदर। हालांकि बहुत सारे इश्यूज भी देखो है पिछले दिनों के अंदर, बहुत सारे टेररिस्ट अटैक्स हमें जे एंड के के अंदर देखने को मिले हैं, पर यहाँ पर बहुत सारे जो श्रद्धालु थे वो पिछले दिनों के अंदर हमें देखने को मिले। ये जो टेम्पल है ये दरअसल में गॉडेस दुर्गा जी को डेडिकेटेड है, जो कि माँ रागिनी, उनको मतलब माँ रागिनी की फॉर्म के अंदर यहाँ पे वर्शिप किया जाता है। अब यहाँ पर ना आप सामने एक कुंड देख पा रहे होंगे, देखो ये वाले रीजन की बात कर रहा हूँ, ये ना पानी का कुंड है यहाँ पे। अब ऐसा देखो बताया जाता है कि जो कुंड का पानी है ना, ये कलर चेंज करता रहता है। क्या करता है सर? चेंज कलर, बिल्कुल इसका रंग बदलता रहता है। ऐसा बोला जाता है कि मान लो ना जो अगर कुंड का जो पानी है यहाँ पे अगर थोड़ा सा डार्क हो गया, इसका मतलब है कि जो माता जी हैं वो नाराज हैं थोड़ी, उनको मनाना पड़ेगा, right. Whereas on the other hand मान लो अगर जो पानी है यहाँ का वो थोड़ा साफ है, थोड़ा शांत है, इस कुंड के पानी से हमें आइडिया लगता है कि अब हमारे घर में सुख, समृद्धि, खुशी, ये सब चीज़ें आएंगी। तो यानी कि कुंड के रिगार्डिंग में ना बहुत सारी स्टोरीज यहाँ पे बात करी जाती हैं। बाकी अगर हम बात करें कलहन की राजतरंगिणी के बारे में, वहाँ पर भी खीर भवानी मंदिर का जिक्र है। भृगु संहिता में भी यहाँ पे इसका जिक्र देखने को मिल जाएगा। इस पर्टिकुलर टेम्पल को, प्रेजेंट स्ट्रक्चर को कंस्ट्रक्ट करवाया गया था महाराजा प्रताप सिंह जी के समय के ऊपर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, जिसको बाद में रेनोवेट करवाया गया था महाराजा हरि सिंह जी के द्वारा। तो देखो यही है कि डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आपके इनके लिए। प्लस एक चीज़ ना देखो, हमारे जो हिंदू और मुस्लिम भाई हैं इनकी एकता का भी बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रतीक है। आप पूछेंगे सर वो कैसे? देखो मैंने जैसे कहा ना कि बहुत सारे कश्मीरी पंडित जो हैं वो जम्मू से या बाकी और जगह से भी कश्मीर जाते हैं इस मंदिर को विजिट करने के लिए। तो हमारे जो मुस्लिम भाई हैं ना वो रास्ते में इनके खाने का प्रबंध करते हैं, प्लस मंदिर के बाहर भी बहुत सारे स्टॉल्स वगैरह लगाए जाते हैं ताकि हमारे हिंदू भाइयों को कोई दिक्कत ना आए। तो यानी कि ना हिंदू मुस्लिम एकता का बहुत ही अच्छा ये आपको मंदिर, जो खीर भवानी मेला है, बहुत ही अच्छा एक इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट है, ये मिल जाएगा आपको।
बाकी देखो चीज़ें मैंने बता दी, ठीक है ना, इसको यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है ऑन ज्येष्ठ अष्टमी तिथि के वाले दिन। नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक है अर्थ की इनर कोर स्लो डाउन कर रही है। थोड़ा सा इसको समझते हैं कि आखिर ये मुद्दा क्या है। देखो आप लोग जानते होंगे सबसे पहले हमें यहाँ पे क्रस्ट देखने को मिल जाती है, राइट। क्रस्ट एक ऐसी चीज़ है जहां पर आपके जितने भी जियोलॉजिकल एक्टिविटी है वो अकर करती है, आपकी जो लाइफ होती है वो यहाँ पे अकर करती है। सो ये सॉलिड जो आउटर मोस्ट लेयर होती है उसको हम क्रस्ट के नाम से जानते हैं। बिल्कुल ठीक बात है सर। उसके बाद आ जाती है मेंटल। मेंटल के अंदर जो भी आपके टेक्टोनिक एक्टिविटीज होती हैं वो सारे कन्वेक्शन करंट्स वगैरह हो गया, विस्कस लेयर आपको ये देखने को मिल जाएगी मेंटल। फिर आती है आपकी कोर। अब कोर ना दो पार्ट्स में डिवाइड है, एक आपकी आउटर कोर और दूसरी आपकी इनर कोर। आउटर कोर की बात करूँ ना तो दरअसल में ये होती है सर लिक्विड, जो कि कहीं ना कहीं आपका मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करती है। इसके अलावा जो इनर कोर है यहाँ पर आपको निकल और आयरन देखने को मिल जाएगा एंड ये होती है आपकी सॉलिड। बाकी आप डिसकंटिन्यूटीज तो आप देख ही सकते हो, ये सारी डिसकंटिन्यूटीज I am sure आपको ये चीज़ें पता होंगी। एक और चीज़ मुझे आपको याद दिलानी थी कि यहाँ पर ना आप जानते होंगे कि आ, होता क्या है ना, हमारी जो पी वेव्स और एस वेव्स हैं जिनको हम सीस्मिक वेव्स के नाम से जानते हैं, इनके डेटा को हम स्टडी करते हुए जो भी अर्थक्वेक्स या आपके न्यूक्लियर टेस्ट या सीस्मिक वेव्स को प्रोड्यूस करते हैं, उसके माध्यम से हम पता कर पाए कि कैसे आपका इनर कोर सॉलिड है, क्योंकि यहाँ पे स्पीड वगैरह काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाती है, काफ़ी बढ़ जाती है। प्लस यहाँ पे डेविएशन भी हमें देखने को मिलते हैं, वो भी हमें एक आइडिया देते हैं कैसे कैसे चीज़ें हो रही हैं। तो इन पी एंड एस वेव के माध्यम से हमें ये चीज़ों का पता लगा है। ठीक है सर, ये बातें हमें पता थी, हमने ज्योग्राफी में ऑलरेडी पढ़ रखा है इन सब चीज़ों के बारे में। अब मैं बात पता क्या कर रहा हूँ, बात ये कर रहा हूँ कि जो अर्थ का इनर कोर है ना, वो कहीं ना कहीं स्लो डाउन कर रहा है। और ऐसा नहीं है कि ये कोई क्वेश्चन मार्क वाली चीज़ है, नहीं, बहुत सारे साइंटिस्ट ने ना इसका अनएम्बिगुअस एविडेंस दे दिया है कि अर्थ की इनर कोर यहाँ पे स्लो हो रही है। अब इसका सर क्या कारण क्या है? कारण देखो इसका ये बताया जा रहा है कि जो आउटर कोर के मूवमेंट है ना, राइट, मतलब इन्होंने ऑब्जर्व किया इस चीज़ के रिगार्डिंग, तो जो भी जनरेट करते थे अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड या ग्रेविटेशनल फोर्सेस को, तो ये अर्थ की कोर की मूवमेंट हमें इन्फ्लुएंस होती हुई देखने को मिल रही है। अब इस वजह से होगा क्या, इस वजह से देखो बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं। अब इनर कोर की रोटेशन की वजह से ना क्या होता है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है जो कहीं ना कहीं हमारे प्लेनेट को बचाती है हार्मफुल सोलर रेडिएशन से। आप जानते हो ना बहुत ही हार्मफुल कई बार जो सोलर फ्लेयर्स होते हैं वो आ सकते हैं, पर अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड हमें कहीं ना कहीं उससे बचाती है। अगर ये स्लो हो रही है ना, उससे ये दिक्कत आ जाएगी कि अब कहीं ना कहीं अर्थ की मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज इंपैक्ट होंगी, आपकी जियोमैग्नेटिक इवेंट्स यहाँ पे इंपैक्ट होंगे, एंड जो धरती पर रहने वाले जो नेचुरल कंडीशंस थी वो भी सारी इंपैक्ट होती हुई हमें देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर कल कोई ना यूपीएससी ये सवाल भी पूछ सकता है, मान लो ऐसे पूछ लिया कि अर्थ का इनर कोर तेज हो रहा है, नहीं, आपको पता होना चाहिए कि अर्थ का इनर कोर यहाँ पे स्लो डाउन होता हुआ देखने को मिल जाएगा। एक और टॉपिक मुझे आपके साथ डिस्कस करना था, that is digital health incentive scheme के बारे में। देखो DHIS जो डिजिटल हेल्थ इंसेंटिव स्कीम है, इसको एक साल के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा एक्सटेंड कर दिया गया है। दरअसल में नेशनल हेल्थ अथॉरिटी NHA के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। इसका फोकस ये रहता है कि आपके जो भी पेशेंट के हेल्थ रिकॉर्ड है ना, उनको डिजिटाइज करना।
एंड उनको लिंक करना आभा आईडी के साथ। अब आप पूछेंगे सर आभा आईडी क्या है? देखो जैसे आपकी आधार आईडी होती है ना, आधार कार्ड होता है आपका, उसी तरह से आपकी आभा आईडी है। ये चौदह डिजिट का आइडेंटिफिकेशन आइडेंटिटी होती है लोगों की, जैसे आपका आधार कार्ड होता है। ऐसा बताया जा रहा है अभी के लिए चौंसठ करोड़ आभा आईडीज क्रिएट कर दी जा चुकी हैं। इनको हॉस्पिटल के साथ लिंक किया गया है, ठीक है ना, एंड पेशेंट के रिकॉर्ड लिंक्स किए गए हैं। अब देखो पहले पता क्या होता था, या अभी भी इनफैक्ट होता है, आप लोग ना किसी डॉक्टर को दिखाने जाते हो तो पता नहीं आपको पूरी हिस्ट्री लेके जानी पड़ती है साथ में कि भाई मैंने पहले इस पे ये इलाज कराया, इस डॉक्टर पे उसने ये टेस्ट बोला, उसने वो टेस्ट बोला, उसने ये दवाइयाँ दी, ऑल दोज थिंग्स। पर अब मान लो हर चीज़ को हमने डिजिटाइज कर दिया, तो अब आपका जो भी डेटा है, चाहे वो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन हो, क्या क्या डायग्नोस्टिक टेस्ट थे, उनका क्या रिजल्ट आया, वो सारा आईडी के साथ ही आपका लिंक हो जाएगा। तो कल को आपको, आप इस डॉक्टर को दिखाए हो ना, आपको दो महीने बाद या कुछ टाइम बाद दूसरे डॉक्टर को दिखाना होगा, तो इसको पूरी रामकथा बताने की जरूरत नहीं है कि भाई ऐसा हुआ मेरे साथ वैसा हुआ। वो आपकी डिजिटल हेल्थ आईडी के अंदर पूरा डेटा होगा, सामने वाले डॉक्टर ने क्या इलाज किया था, क्यों किया था, वो भी आपको सारा मिल जाएगा। तो ये इस तरह से डिजिटल हेल्थ आईडी आपकी मदद करती है। तो इसके माध्यम से, इस इंसेंटिव स्कीम के माध्यम से क्या कोशिश कर रहे हैं ना, हमारे जो भी हॉस्पिटल्स हैं उनको हम यहाँ पे इंसेंटिवाइज करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को अडॉप्ट करें, डिजिटल हेल्थ को। Plus at the same time आपके यहाँ पे कुछ हेल्थ सोल्यूशंस देखने को मिलते हैं, जैसे hospital health management information system, laboratory management information system, ताकि ये सब चीज़ें भी यहाँ पे इनको अडॉप्ट किया जा रहा है। यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे जो भी एडिशनल रिकॉर्ड वो डिजिटाइज करेंगे आपके, चाहे हॉस्पिटल्स हो गया, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, प्राइवेट हॉस्पिटल है, clinic, nursing home, diagnostic lab, pharmacies, उनको बीस रुपए यहाँ पे मिलेंगे for every record they digitize. हर एक रिकॉर्ड वो डिजिटाइज जो कर रहे हैं उसके लिए उनको बीस बीस रुपए मिलेंगे and over and above the threshold of hundred transaction a month. ये कुछ बेनिफिट्स इनको मिल रहे हैं। प्लस साथ में ही अगर आप नोटिस करोगे तो जो भी आपके पब्लिक एंड प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं और आपकी डिजिटल सोल्यूशन कंपनीज हैं, वो अगर डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड्स को क्रिएट करती हैं तो टोटल इंसेंटिव्स वो चार करोड़ तक यहाँ पे कमा सकती हैं। बाकी जो डिफरेंट कंपनीज है, चाहे वो एनआईसी है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, या सीडैक हो गया, centre for development of advance computing, वो यहाँ पर भी डिफरेंट डिफरेंट सोल्यूशन, चाहे ई हॉस्पिटल हो, ई सुश्रुत सोल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड करी जा रही हैं। तो यानी कि इस स्कीम के माध्यम से इंसेंटिव दिया जा रहा है कि आप डिजिटल हेल्थ की तरफ बढ़िए, ऐसा मत हो कि आप रिलक्टेंस दिखाइए इस चीज़ को अडॉप्ट करने के अंदर। तो वो ये स्कीम यहाँ पे हेल्प कर रही है उस रिलक्टेंस को दूर करने के लिए। पेशेंट के लिए आसानी होगी, वेटिंग टाइम कम होगा, आप जल्दी से ओपीडी रजिस्ट्रेशन को यहाँ पे अवेल कर पाएंगे एंड आपको भी सारी हेल्थ सर्विसेज अच्छे से मिलती रहेंगी, हेल्थ रिकॉर्ड्स प्रॉपरली शेयर होते रहेंगे जिनको रिक्वायर्ड होंगे। Plus at the same time इसके माध्यम से कहीं ना कहीं इंसेंटिव्स भी होंगे, यूपीआई का प्रमोशन होगा, आपके डिजिटल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और भी यहाँ पे बेहतर होता रहेगा। तो ये सब बेनिफिट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों आज की डिस्कशन के बेसिस के ऊपर आपको मैं कुछ होमवर्क दे रहा हूँ, जिनका मुझे आप ट्रू एंड फॉल्स के माध्यम के अंदर नीचे कमेंट्स में आंसर भी बता सकते हो।
दूसरा जो मैंने आपको फ्राइडे या सैटरडे होमवर्क दिया था उसके आंसर की बात करूं तो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट की बात करें तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यहाँ पे ये रिलीज करी जाती है। पहला आपका इनकरेक्ट हो गया। आईयूसीएन स्टेटस आपके स्नो लेपर्ड्स का एंडेंजर्ड नहीं होता, ये दरअसल में आपका वल्नरेबल होता है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपका इनकरेक्ट है। बाकी देखो बात करूं जी सेवन के अंदर आपका चाइना नहीं आता, तो ये भी गलत हो गया। And council of minister president को नहीं, पार्लियामेंट को कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो ये भी आपका करेक्ट है। देखो आज मैं सिर्फ ट्रू एंड फॉल्स ही लेके आया हूँ, बाकी जैसे हम पी वाई क्यूज डिस्कस करते हैं या प्रैक्टिस क्वेश्चन डिस्कस करते हैं बहुत जल्द आपके लिए स्टार्ट हो जाएंगे। बट आई वुड वांट कि आज आप थोड़ा मुझे आप लोग ज़्यादा बताओ अपने कमेंट्स के माध्यम से कि और क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या इनिशिएटिव्स हैं जो आपको लगता है कि आपको मदद कर सकते हैं, तो वो सब चीज़ें भी हम कहीं ना कहीं बेस्ड ऑन रिसोर्सेज उसको इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल pw onlyias official पर जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रेपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.